SPSC की तरफ से Town Officer के जॉब में जो इंग्लिश की vocabulary आई है आज देखते हैं। वर्ड एरोगेंट, इसका सिनोनिम पूछा गया था। एरोगेंट का मतलब है मगरूर इंसान, जो घमंडी होता है। उसका सिनोनिम था कंसीटेड। कंसीटेड को भी हम मगरूर कहते हैं। फिर वर्ड दूसरा था इम्बेजल, तो इसका सिनोनिम पूछा गया था। तो इम्बेजल वर्ड का मतलब है मिस अप्रोप्रिएट। इनक्रेडुलस मतलब नाकाबिल यकीन, जिसके ऊपर यकीन ना हो, तो उसका सिनोनिम था अनरिलायबल, ऑप्शन ठीक था, यानी नाकाबिल यकीन इंसान। इनिग्मा, इसका मतलब होता है जो चीज़ समझ ना आए, परेशान कुन बात हो। वर्ड पजल जो है ना इनका सिनोनिम था, तो ना समझ आने वाली बात को हम इनिग्मा कहते हैं। इलिसिट, इसका मतलब है गैर कानूनी यानी इलीगल, तो इलीगल जो है ना इसका सिनोनिम था। फिर Antonyms पूछे गए। फ्रीवोलस, इसका मतलब होता है गैर संजीदा बंदा जो हर बात को मजाक लेता है, तो एंटोनिम इसका था वाइज, अक्लमंद। प्रोडिगल, इसका मतलब है खर्चा हो, बहुत खर्च जो करता है। तो थ्रिफ्टी जो है कंजूस को कहा जाता है, जो पैसे सेविंग करता है। डेक्स्ट्रस, इसका मतलब होता है बहुत ही एक्सपर्ट बंदे को कहा जाता है, जो माहिर होता है किसी काम में या एक्सपीरियंस्ड, तो इसका एंटोनिम था इनएक्सपर्ट। दो इडियम्स थे, hitting the nail on the head, इसका मतलब है किसी perform as a task with exactness, यानी टारगेट को हिट करना एग्जैक्ट पॉइंट को, इसका मतलब यही है। A bolt from the blue, इसका मतलब है अनएक्सपेक्टेड मिसफॉर्चून। मिसफॉर्चून मतलब मुसीबत, अनएक्सपेक्टेड जिसकी कोई तवक्को ना हो, अचानक आ जाए। तो ये था आज का पेपर। शुक्रिया।